जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सिलेक्शनपुर में। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग क्या देखेंगे, ssc gd की कट ऑफ क्या जा सकती है। अगर आपके इतने प्रश्न बिल्कुल ठीक हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन साथियों हो जाएगा, आप लोग चुन लिए जाओगे फिजिकल के लिए। लेकिन यहाँ पर उससे पहले देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कट ऑफ भी बताऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको जो बताऊँगा, जो जो साथियों मेरे पास डेटा है, यानी कि 1690 लड़कों का यहाँ पर आप लोग क्या देखेंगे, डेटा देखेंगे। और इन 1690 लड़कों के आधार पर आज हम लोग देखेंगे कि क्या कट ऑफ साथियों होने वाली है। तो साथियों बने रहे, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको जो भी वीडियोस मिलेंगी वो सही और सटीक मिलेगी। किसी भी प्रकार का फरेब इस वीडियो के माध्यम से आपको कभी भी कतई नहीं बिल्कुल देखने को मिलेगा। तो बात करें साथियों, जो 10 जनवरी को एग्जाम हुआ था ssc gd का, जो डेटा है साथियों, लड़के हैं जो, उनका डेटा यहाँ पर 124 बंदे हैं। इन बंदों के साथियों एवरेज अटेम्प्ट क्वेश्चन, यानी कि सबने कितने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, अट्ठावन क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं 80 में। लेकिन इनके सही क्वेश्चंस कितने हुए हैं, इक्यावन क्वेश्चंस इनके सही हुए हैं। यानी कि क्वेश्चन करके तो ये आए थे अट्ठावन क्वेश्चन, लेकिन बाद में देखा तो कुछ गलत हो गए, 5 से 6, 6 से 7 क्वेश्चन गलत हो गए। तो अब इनका स्कोर जो बन रहा है वो इक्यावन क्वेश्चन पर बन रहा है, यानी कि 102 पर इनका स्कोर बन रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम लोग नॉर्मली बात करें तो क्वेश्चंस की हम लोग बात करेंगे। ठीक है, चलिए आप सभी को पता है 80 क्वेश्चन और एक ना एक क्वेश्चन 2 नंबर के 160 स्कोर आपका बनेगा उसके में से। यहाँ पर अगर बात करो साथियों 11 जनवरी की अगर बात करते हैं तो 102 बंदों का कैंडिडेट ऐसे हैं जो लोग एवरेज अटेम्प्ट क्वेश्चन कितने करके आए, यानी कि 59 क्वेश्चन ये लोग करके आए हैं, लेकिन इनके घर आने के बाद कितने क्वेश्चन बन गए, तिरपन क्वेश्चन बन गए, यानी कि 59 से तिरपन हो गए, यानी कि 6 नंबर इनको जो है, सॉरी 6 क्वेश्चन इनको घटाना पड़े, तो इनके कुल मिला के गलत हो गए 6 क्वेश्चन। ठीक है, उसी प्रकार 12 जनवरी के एक सौ बावन लड़के हैं, 60 क्वेश्चन तो ये एग्जाम में करके आए, लेकिन देखिए यहाँ पर से दो मकसद है मेरे, ये एवरेज, अ, अटेम्प्ट क्वेश्चन को और करेक्ट क्वेश्चन को बताने के दो मकसद है मेरे। एक तो आपको ये मालूम पड़ पाए कि मैक्सिमम बच्चा जो है वो 80 में से कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आया है। अटेम्प्ट करना अलग बात होती है और फाइनली स्कोर आना अलग बात होती है। मान लीजिए कोई बंदा पैंसठ क्वेश्चन पेपर में करके आया, लेकिन अब उसने देखा कि 60 क्वेश्चन ही उसके सही हो रहे हो, तो जो रियल स्कोर कहलाएगा ना, जो रियल क्वेश्चंस करेक्ट कहलाएँगे, वो 60 पर जाके रुकेगा। ठीक है, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैक्सिमम बंदे कितने कितने क्वेश्चन करके आ रहे हैं। चलिए उसके बाद देखिए साथियों 13 जनवरी की बात करें, 201 बंदे यहाँ पर 61 क्वेश्चन तो करके आए हैं, लेकिन 55 क्वेश्चन ही इनके क्या हुए हैं, सही हुए हैं। उसके बाद बात करें साथियों 17 जनवरी की, तो एक सौ बंदे हैं यहाँ पर। बात करें उनसठ क्वेश्चन तो ये लोग करके आए हैं, लेकिन यहाँ पर बाद में इनके कितने क्वेश्चन बने? बावन क्वेश्चन बने। यानी कि इनको लगा अरे भाई ये तो गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। तो छह से सात क्वेश्चन, पाँच से छह क्वेश्चन हर बंदा गलत करके आ रहा है। तो यहाँ पर साथियों बात करेंगे, चलिए नॉर्मलाइजेशन की बात करें। अब मैं यहाँ पर आपको यहाँ पर साथियों ये बता देता हूँ कि नॉर्मलाइजेशन किस प्रकार से आपको मिलेगा। मान लीजिए जिसके यहाँ पर तो अलग-अलग बंदे हैं, किसी में 200 हैं, किसी में 150 हैं। मान लीजिए एक जगह पे आप लोग इसको 100-100 मान लीजिए कि 100-100 बंदे जो हैं हर एक डेट में, अब 100-100 की जगह जो है वो दस-दस हजार भी हो सकते हैं, एक-एक लाख भी हो सकते हैं। अब मान लीजिए साथियों कि 10 जनवरी को 100 बच्चों ने जो एवरेज अटेम्प्ट क्वेश्चन किए वो अट्ठावन क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, लेकिन यहाँ पर बात करें 13 जनवरी की बात करें तो इकसठ जो है, इकसठ क्या है, एवरेज क्वेश्चन अटेम्प्ट है। तो किसकी शिफ्ट कठिन मानी जाएगी? इसकी शिफ्ट कठिन मानी जाएगी। नॉर्मलाइजेशन किसको मिलेगा? इसको नॉर्मलाइजेशन मिलेगा 10 जनवरी वाले को। क्यों? क्योंकि इसका एवरेज अटेम्प्ट क्वेश्चन जो है वो कम है। जिसका एवरेज अटेम्प्ट क्वेश्चन ज्यादा होता है उसका पेपर को आसान माना जाता है, उसको नॉर्मलाइजेशन नहीं दिया जाता है। अब पिछली बार अगर बात करें तो साथियों देखिए दो तरह से आपका नॉर्मलाइजेशन हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए ये सपोज that मान लीजिए अट्ठावन नंबर इसके बने, इसके कितने बने? इकसठ नंबर बने, लेकिन इसका पेपर कठिन था, इसका पेपर क्या था? इसका पेपर कठिन था, तो इसके साथियों नंबर बढ़ा दिए जाएँगे, तीन नंबर इसके बढ़ा दिए जाएँगे, या ये भी हो सकता है तीन नंबर इसके घटा दिए जाएँ। एक काम ही होगा, या तो इसके तीन नंबर बढ़ा के इकसठ कर दिए जाएँ, ठीक है, या इसके तीन नंबर घटा के क्या कर दिए जाएँ, अट्ठावन कर दिए जाएँ। लेकिन ज्यादातर जो देखा जाता है वो नंबर बढ़ाए जाते हैं, घटाए नहीं जाते हैं, क्योंकि ये बंदा अपना जोड़ रहा है कि मेरे तो इकसठ बने, ठीक है, फिर इसके घटा दिए जाएँगे तो ये नाराज हो जाएगा, ऐसे हजारों लाखों बच्चे नाराज हो जाएँगे, तो वो चीज़ सही नहीं लगती है आयोग को। इसलिए आयोग जो करता है वो सिर्फ नंबर को बढ़ाता है, नॉर्मलाइज करने के लिए, घटाता नहीं है। लेकिन कभी-कभी बाई चांस ऐसा हो जाता है, कभी-कभी घटने भी लगते हैं। चलिए तो यहाँ पर साथियों बात करें कि 17 जनवरी को दो सौ उनचास लड़के ये जो क्वेश्चन जो करके आए बासठ करके आए, लेकिन इनके सात कम हो गए साथियों, पचपन क्वेश्चन ही इनके रहे। तो कुल मिला के यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि करेक्ट क्वेश्चन यानी कि बच्चा मैक्सिमम क्वेश्चन जो करके आ रहा है उनकी संख्या साथियों कितनी है, वही पचपन है, छप्पन है। तो पचपन छप्पन के आसपास उसकी संख्या हो रही है, आप लोग देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर हम लोग एक चीज और देख लेते हैं भाई, यहाँ पर देखिए तेईस जनवरी की अगर बात करें तो दो सौ तिरपन बंदे इकसठ क्वेश्चन करके आए, लेकिन बाद में उनके चौवन क्वेश्चन, यहाँ तो, तो बहुत घाटा हुआ इस बंदे को, ठीक है। तो दो सौ तिरपन बंदे हो गए। चौबीस जनवरी की बात करें एक सौ तिरपन बंदे जो कि साठ क्वेश्चन करके आए थे, लेकिन इनके कितने रह गए, तिरेपन क्वेश्चन, तिरपन क्वेश्चन ही रह गए। अब हम लोग सबका एवरेज देखेंगे। जैसे कि बात करें कुल लड़के कितने मिले हैं तो सोलह सौ नब्बे लड़के ऐसे हैं जो लोग करके तो क्वेश्चन साठ पॉइंट दो दो आए हैं, यानी कि साठ क्वेश्चन करके आए हैं, लेकिन जब घर पहुँचे हैं तो तिरपन पॉइंट चार चार क्वेश्चन उनके सही रहे, यानी कि करके साठ क्वेश्चन आए हैं और देखा तो तिरपन क्वेश्चन सही हुए हैं, यानी कि गलत कितने करके आए, सात क्वेश्चन गलत करके आए और इसी में से जो कुछ गलत क्वेश्चन करके आए होंगे नेगेटिव मार्किंग का उनको जो है वो भार उठाना पड़ा होगा, तो सात क्वेश्चन उनके लगभग कुल मिला के कम हो गए। तो सबसे पहली बात बात करें, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि देखिए बात करें 80 क्वेश्चन आ रहे हैं, अगर कोई भी बंदा सपोज that मान लीजिए 70 क्वेश्चन कर रहा है तो जाहिर सी बात है 6 से 7 क्वेश्चन वो कम पे आ जाएगा, नीचे पे आ जाएगा, यानी कि वो तिरसठ पे आ जाएगा बंदा साथियों, तिरसठ पे, ठीक है। तो यहाँ पर जो कुल मिला के एवरेज स्कोर बन रहा है वो 53 इंटू टू बन रहा है, 53 इंटू टू बन रहा है, यानी कि 106 जो है वो एवरेज स्कोर बन रहा है सभी का। चलिए अब हम लोग साथियों यहाँ पर देख लेते हैं, क्या देख लेते हैं, कट ऑफ देख लेते हैं, कट ऑफ आपकी क्या रहेगी साथियों। चलिए भाई, तो बात करें जनरल की, ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस की, एससी की और एसटी की, यहाँ पर हम लोग कट ऑफ देखेंगे। तो यहाँ पर साथियों बात करें इतने इतने अगर क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं तो फिजिकल के लिए आप बिल्कुल सेफ हो, फिजिकल की तैयारी बहुत ही आराम से आप लोग कर सकते हो। तो बात करें अगर जनरल वालों की, तो जनरल में अगर आपके अट्ठावन क्वेश्चन से इकसठ क्वेश्चन ठीक हो पा रहे हैं तो बिल्कुल सेफ हो फिजिकल के लिए। ओबीसी की अगर बात करें तो चौवन से अगर अट्ठावन क्वेश्चंस आपके ठीक हो पा रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ हो। ईडब्ल्यूएस की बात करें, देखिए इस बार की अगर बात करें तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में बहुत ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा नंबर्स में। क्यों? क्योंकि देखिए दो तरह की बातें होती हैं। अगर बात करें 2018 वाली वैकेंसी की, 2019 वाली वैकेंसी की, तो इसमें जो भी वैकेंसीज आई थी और जिनके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट था तो वहां पर बहुत बहुत अंतर देखने को मिला है। मैं कुछ वैकेंसीज आपके सामने लूंगा, जैसे कि फॉरेस्ट गार्ड वाली, जो यूपी फॉरेस्ट गार्ड वाली, उसका रिजल्ट आएगा ना, वो 2018 की वैकेंसी है, तो मेरे ख्याल से 2019 या 2018 की वैकेंसी, उसमें ईडब्ल्यूएस वाले को बहुत बहुत नंबरों का फायदा देखने को मिलेगा, यानी कि ओबीसी से बहुत ही कम जाएगी ईडब्ल्यूएस वालों की कट ऑफ। दिल्ली पुलिस में आपने देखा होगा 100 में से 10 नंबर का फर्क था साथियों, 10 नंबर का ईडब्ल्यूएस के लिए। लेकिन अब अगर बात करें जो भी 2021 में जिसने ईडब्ल्यू से अप्लाई किया था, 2022 में अप्लाई किया था, तो साथियों वहां पर वो इसका कोई खासा फ़र्क नहीं देखेगा। ईडब्ल्यूएस में ओबीसी में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं मिलेगा। जैसे कि यूपीएसआई की वैकेंसी की मात्र एक से दो नंबरों का ही फ़ायदा देखने को मिला था, ठीक है, एक से दो नंबरों का फायदा ही देखने को मिला था। तो यहाँ पर अब बात करें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, अगर ओबीसी की कट ऑफ चौवन जाती है तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ तिरपन जाएगी, एक नंबर एक आध नंबर का तो फायदा देखने को मिल सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा फायदा नहीं आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपको कोई भ्रम में डाल रहा हो कि भाई ईडब्ल्यूएस है तो जलवा कट जाएगा तो बहुत कम नंबर पर कट ऑफ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। वक्ती तौर से आप लोग उसकी वीडियो देखकर खुश भले हो जाओ, लेकिन जो सच्चाई है, जो वास्तविकता है, वो मैं वीडियो के माध्यम से हमेशा बयान करता आ रहा था और हमेशा बयान करता आऊंगा। एससी की अगर बात करें तो 48 से लेकर इक्यावन के बीच आपका स्कोर है तो सेफ हो।
एसटी की बात करें तो 45 से लेकर उनचास के बीच अगर आपका स्कोर है तो आप बिल्कुल सेफ़ हो। तो साथियों, ये रही ssc gd की कट ऑफ़। ये मैंने आपको क्या बताई है साथियों, मैंने आपको ये बताई है फिजिकल के लिए कट ऑफ़, ठीक है। तो आप सभी लोग क्या करेंगे भाई, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे और इस वीडियो को साथियों आप सभी लोग जरूर एक बार शेयर करेंगे और कमेंट सेक्शन में क्या बताएँगे, कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर बताना नहीं भूलेंगे। और एक चीज़ और आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि ssc gd का सेफ स्कोर क्या हो सकता है। ये मैंने कम्युनिटी पर किया था साथियों, कम्युनिटी पर एक पोल लगाया था। तो यहाँ पर बात करें चौंसठ परसेंट लोग ऐसे हैं, यहाँ पर वोट की बात करें तो 2600 वोट यानी कि 2600 लड़कों ने यहाँ पर वोट दिया है, जिसमें से 10% लोग बता रहे हैं कि 50 से इक्यावन प्रश्न के आसपास मेरा स्कोर रहा है। चौंसठ परसेंट लोग बता रहे हैं कि 55 से छप्पन मेरा स्कोर रहा है, स्कोर नेबल के इतने क्वेश्चन ठीक हुए हैं। 15% लोग बता रहे हैं कि 60 से इकसठ क्वेश्चन में करके आया हूं और 11% लोग बता रहे हैं पैंसठ से छियासठ क्वेश्चन में करके आया हूं। तो साथियों ये पोल मैंने लगाया था, सोचा था पोल भी आपको दिखाऊंगा, ये तीन वीक्स पहले की पोल है, ठीक है साथियों। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे। जय हिंद साथियों।